MathMasteryHub में आप सभी का स्वागत है। आज हम माध्यिका के प्रश्न को हल करने की विधि समझेंगे। माध्यिका का प्रश्न दिया है, क्या निम्नलिखित आंकड़ों से माध्यिका की गणना कीजिए। वर्ग अंतराल बारंबारता दिए हैं। अब हमको माध्यिका की गणना करना है। तो सर्वप्रथम हम वर्ग अंतराल और बारंबारता के कॉलम बनाएँगे। सबसे पहले वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल दिए हैं जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। अब इनकी बारंबारता लिखेंगे। पहले वर्ग अंतराल की बारंबारता पाँच है, फिर पंद्रह, तीस, आठ और दो। इसके बाद एक कॉलम संचयी बारंबारता का और बनाएँगे। संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता का कॉलम बनाने का नियम इस प्रकार है। पहले वर्ग अंतराल की बारंबारता और संचयी बारंबारता दोनों समान होती है। जैसे पहले वर्ग अंतराल में देख रहे हैं बारंबारता पाँच है, तो इसकी संचयी बारंबारता भी पाँच होगी।
दूसरे वर्ग अंतराल की संचयी बारंबारता निकालने के लिए दूसरे वर्ग अंतराल की बारंबारता में पहले वर्ग अंतराल की संचयी बारंबारता को जोड़ देते हैं। तो इस प्रकार पंद्रह प्लस पाँच जोड़ेंगे तो पंद्रह प्लस पाँच बराबर बीस मिलेगा। इसी प्रकार तीसरे वर्ग अंतराल की संचयी बारंबारता के लिए तीसरे वर्ग अंतराल की बारंबारता में दूसरे वर्ग अंतराल की संचयी बारंबारता को जोड़ देंगे तो इस प्रकार तीस प्लस बीस बराबर पचास मिल जाएगा। इसी प्रकार चौथे वर्ग अंतराल में अगर देखें तो चौथे वर्ग अंतराल की बारंबारता आठ है और तीसरे वर्ग अंतराल की संचयी बारंबारता पचास है तो पचास प्लस आठ मिल करके अट्ठावन हो जाएगा। और इसके बाद पांचवें वर्ग अंतराल की बारंबारता यदि देखें तो दो है और चौथे की संचयी बारंबारता को जोड़ेंगे तो अट्ठावन प्लस दो मिल करके साठ आ जाएगा। अब इसके पश्चात हम बारंबारता का योग यन ज्ञात करेंगे। तो इन बारंबारताओं को जोड़ लेना है। तो जोड़ने में अगर देखें तो पाँच प्लस पाँच दस, दस आठ अठारह, अठारह दो बीस, बीस के जीरो मिल जाता है। और इसके बाद हासिल दो मिले, दो एक तीन तीन छः, तो इस प्रकार से n बराबर साठ यानी बारंबारताओं का योग साठ मिलता है। इसके बाद हम n बाई टू ज्ञात करेंगे। N by two equal to साठ बटे दो सरल करते हैं तो काटेंगे तीस मिल जाएगा। इस प्रकार से n बाई टू तीस मिलता है। अब हमको देखना है कि तीस की संख्या संचयी बारंबारता में किसके अंतर्गत आती है। तो अगर तीस देखें तो बीस से अधिक यानी इक्कीस से लेकर पचास तक की संख्या सब हमारा संचयी बारंबारता पचास के अंतर्गत आएगी। तो इस प्रकार से देखें तो ये हमारा वर्ग अंतराल 20 से 30 के बीच पड़ता है, इसलिए माध्यिका वर्ग 20 से 30 हुआ। माध्यिका वर्ग 20 से 30 होगा। माध्यिका वर्ग बीस से तीस होगा। अब हम माध्यिका का सूत्र लिखेंगे और माध्यिका के सूत्र में माध्यिका इक्वल टू होता है L one plus L two minus L one upon F into N by two minus C. अब इसमें हम सारे संकेतों को समझेंगे। सारे संकेत अगर देखे जाएं तो इसमें जो संकेत मिलते हैं, एल वन, एल वन माध्यिका वर्ग की निम्न सीमा कहलाती है। तो माध्यिका वर्ग बीस से तीस है, इसलिए माध्यिका वर्ग की निम्न सीमा एल वन बराबर बीस मिल जाती है, तो एल वन का मान बीस मिलेगा। इसके बाद एल टू माध्यिका वर्ग की उच्च सीमा जो कि तीस दी है। इसके बाद एफ माध्यिका वर्ग की बारंबारता होती है जिसका मान देख रहे हैं तीस दिया है। और इसके बाद एन बाई टू हमने निकाला, एन का मान साठ, तो एन बाई टू तीस मिलेगा। और सी माध्यिका वर्ग से ठीक पहले वर्ग की संचयी बारंबारता होती है, यानी सी बराबर बीस। इन मानों को लिख लेते हैं। एल वन इक्वल टू बीस, एल टू इक्वल टू तीस, एफ इक्वल टू तीस और सी इक्वल टू बीस। अब इन मानों को हम सूत्र में रख देंगे तो इस प्रकार से माध्यिका, माध्यिका एल वन हमारा बीस मिला है plus L two minus L one यानी तीस माइनस बीस अपान एफ, एफ देखें तीस है into N by two, N by two देख रहे हैं तीस मिला है माइनस सी, सी का मान बीस है। और सरल करेंगे तो सरल करने पर 20 प्लस तीस माइनस बीस यानी कि दस आ जाएगा अपान तीस इंटू एन बाई टू यानी तीस माइनस बीस दस मिल जाता है। एक जीरो कैंसिल कर देंगे तो इस प्रकार से बीस प्लस दस बटे तीन और दस बटे तीन को यदि सरल करें तो तीन त्रिक नौ, तीन दशमलव तीन तीन के आसपास और जोड़ लेते हैं तो बीस प्लस तीन तेईस दशमलव तीन तीन ये माध्यिका का मान मिलेगा। इस प्रकार से माध्यिका की गणना कर लेते हैं और माध्यिका को माध्यक के नाम से भी जानते हैं। तो यदि किसी प्रश्न में माध्य पूछे या माध्यिका पूछे तो माध्य, माध्यक यदि किसी प्रश्न में माध्यक या माध्यिका निकालने के लिए कहता है तो माध्यक या माध्यिका निकालने की यही विधि है और इस विधि से हम प्रश्नों को हल कर लेंगे। Thanks all of you.